कुंडली में फादर का कारक ग्रह होता है सूर्य, और जिसके कुंडली में लग्न से अष्टम में सूर्य बैठा है केतु के साथ, ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में आप ये कहो कि फादर का तबीयत ठीक रहेगा, कभी नहीं रह सकता। आज छुटुर काल पुटुर, कल ये हो गया, कल वो हो गया, कल यहाँ दर्द दे रहा है, कल पेट में दर्द दे रहा है, कल सर में दर्द दे रहा है, कल हॉस्पिटल में एडमिट हुआ, कल ऑपरेशन कराओ, कल वहाँ वो डॉक्टर के पास जाओ, ये डॉक्टर काम नहीं देगा, वो डॉक्टर जाओ, मरण तुल्य पीड़ा लगते रहता है, आज नहीं तो कल चलते रहता है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ता है इसका कष्ट दुख पीड़ा और ज्यादा बढ़ता है। तो इसमें यह नहीं कहा जा सकता है कि हाँ ये हंड्रेड परसेंट हर दिन के लिए ओके होंगे, नहीं, पॉसिबल नहीं है। लगे रहता है एक के बाद एक, एक के बाद एक। अष्टम का पीड़ा पुत्र के कुंडली से सूर्य का दिखाई दे रहा है कि बाप केतु के साथ पाप ग्रह युते, पाप ग्रह संयुते, पाप ग्रह दृष्टि बैठा हुआ है। हाँ, एक पार्ट है कि शुभ कर्तरी में बैठा है, अच्छा है, इस कंडीशन में वो बचेगा, लेकिन खुद से नहीं बच सकता है। एक तरफ शुक्र माने नारी बचाएगा, एक तरफ चंद्रमा माने माँ बचाएगा, एक तरफ बुध माने संतान बचाएँगे, एक तरफ फूफा इत्यादि हैं। ये शुभ इनके द्वारा ये सेवित सेवा पाता रहेगा। कष्ट में तो पड़ेगा क्योंकि अष्टम में बैठा है, लेकिन शुभ कर्तरी में भी बैठने के कारण दोनों शुभ ग्रह दोनों तरफ उसको बैठे बैठ के संभाल रहे हैं। तात्कालिक मित्रता कुंडली में है, तो उनके जीवन में इस प्रकार के लोग सहायता करेंगे, इस प्रकार के लोगों से उसको आ, सेवा मिलेगा, इस प्रकार के लोगों से उसको सहायता मिलेगा। तो आ, ये एक पॉजिटिव पार्ट ऐसे बनता है, इसमें डरने का या नेगेटिव होने का बात नहीं है। शुभ कर्तरी एक बहुत महत्वपूर्ण मान्य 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 रखता है, और इससे केंद्र में भी गुरु है तो उसका केंद्र का भी प्रभाव इसको मिल जाएगा। तो उस कंडीशन में पिता को इतना जल्दी कुछ होने वाला तो नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन अष्टम का जब भी कोई पाप ग्रह का गोचर होता है तो उस समय अपने पिताओं को जरूर सुरक्षित भाव से ट्रीटमेंट में ध्यान से रखना चाहिए। मैं इंगित कर रहा हूं, जो बोल रहा हूं समझ जाना, है ना, डायरेक्ट सब कुछ नहीं बोला जाता है। आ, हाँ, अष्टम का चीज मरण तुल्य पीड़ा देगा, कैसे देगा? पीड़ा देगा जब किसी ना किसी को कष्ट देगा तभी देगा। वो कष्ट कुछ भी हो सकता है, और इस समय विच्छेदात्मक ग्रह है तो विच्छेद कराएगा। ऐसा नहीं कि किसी को मार देगा, दूर ले लेगा। ठीक टाइम में ट्रीटमेंट नहीं करेगा, ठीक टाइम में अटेंडेंस अटेंशन नहीं मिलेगा, उनको लगेगा कि मुझे कोई ध्यान नहीं देता है, मुझे कोई फोकस नहीं करता है, मेरा कोई है नहीं, ऐसा उसको जिंदगी भर फील हो सकता है। क्योंकि पिता तो कष्ट घर में पड़ गया, मृत्युतुल्य पीड़ा में पड़ गया, ठीक है। हाँ, तो ये नहीं कहा जा सकता ऐसे कंडीशन में कि हंड्रेड परसेंट ओके। हाँ, तभी कहा जाएगा जब यहाँ भी वही अष्टम स्थान माने अष्टम स्थान का जो रानी वो है माँ काली, और जब तक माँ काली का ये जो अष्टम के जितने दुख कहाँ से मिलते हैं, ये वहीं से मिलते हैं ना, जब वो माँ काली का शरण में नहीं जाते हो, ठीक है। और माँ काली ही इससे बचा सकती है और कोई नहीं बचा सकती। देखो, मैं बोल दिया काली माँ तो काली माँ, यहाँ स्टोन देना होता तो दे दिया होता, हाँ बोलता, ठीक है ना। स्टोन का देखो एक बात, बुध स्वगृही बैठा है, ठीक है? भाग्य के घर में भाग्येश, भाग्य से ऊँचा हो गया। चंद्रमा से छठा में शनि तो ये भी लक्ष्मी योग बन गया। चलो अच्छा हो गया, शत्रुहंतक योग भी बन गया, है कि नहीं? तो किसका पत्थर पहनाऊँगा? शनि का पहनाऊँगा, बुध का पहनाऊँगा, किसका पहनाऊँगा? स्वग्रही सूर्य किसका पत्थर पहनाऊँगा बोलो? तो लेकिन ये अष्टम का भी है तो उसका पत्थर भी नहीं पहनाया जा सकता है, लग्न के लिए प्रॉब्लम हो जाएगा। अच्छा बलि देख के पहनाते हैं तो भी कंडीशन हर जगह से गुरु एकादश लाभ स्थान में, वो तो अच्छा फल करेगा ही, पावरफुल प्लानिट बैठा है। प्रॉब्लम नहीं है कुंडली में, कुंडली इन गुड कंडीशन, बट वर्तमान समय बिगड़ा हुआ है, आगे चल के ठीक हो जाएगा। ठीक है? हाँ। कोई भी एस्ट्रोलॉजी कोई भी चीज का जब रिकमेंड करता है तो बहुत सोच समझ के करता है, गलत कोई नहीं करता है। ठीक है? कोई भी, मैं कभी नहीं चाहूँगा मेरा यजमान का नुकसान हो, क्षति हो या गलत चीज बता दूँ, नो। तो अगर वो लिखा है तो स्वीकार्य है, उसको जरूर ट्राई किया जाना चाहिए, मना नहीं है इस कंडीशन में, है ना? जब इतना बड़ा एस्ट्रोलॉजर कुछ लिख देता है कुंडली में ना, तो वो तो जीवन का एक अध्याय हो जाता है। एस्ट्रोलॉजर लोग ऐसा नहीं होते हैं, बड़े बड़े पागल किस्म होते हैं, बड़े अंतर्निक साधक होते हैं, जीवन का अभ्यास रहता है, एक डॉक्टर से भी ज्यादा अभ्यास रहता है। जब लिखा है तो उसको कर देना चाहिए, अब तक लेट क्यों कर रहे हो? ठीक है? नहीं नहीं नहीं, बुरा नहीं, बुरा नहीं होगा। क्या बुरा हो जाने वाला है आप बताओ? एक ठो पत्थर में क्या करेगा? यहाँ जब कोई चीज लिखा है बहुत सोच समझ के लिखेगा ना। मैं कभी भी मेरे यजमान का, मेरे क्लाइंट का, मेरे जो भी आए हैं जो कुंडली लेके, मैं किसी भी कंडीशन पे बुरा का सोच ही नहीं सकता हूं। अगर मैं कोई चीज का रिकमेंड करता हूं तो बहुत सोच समझ के ही करूंगा, ठीक है ना? और नेचुरली आज के डेट में अगर ओरिजिनल कहीं से स्टोन मिल जाए, डुप्लीकेट का प्रॉब्लम होता है। और आज कलयुग है और यहाँ तो चाइना का सबसे बड़ा मार्केट बर्बाद करके रखा है, डुप्लीकेसी और कार्बन और ये सारा चीज पड़ा हुआ है सारे, है ना? तो इसमें क्या नुकसान कर देगा वो पत्थर ही ओरिजिनल हो तो बात था। और टेस्ट करके पहनिए, पहले 21 दिन का टेस्ट करिए, फिर 90 दिन का टेस्ट करिए, है कि नहीं? हाँ, वो टेस्ट करने के बाद आप खुद कंफर्म हो जाओगे कि क्या फायदा है क्या नहीं है। और जब देखो बंगाल का जितने एस्ट्रोलॉजर्स मैं जानता हूं, मतलब आज से 20 साल 30 साल पहले हमारे दादाजी टाइम का जितने सारे, तो वो लोग बहुत सात्विक था, मतलब भालो था, ठीक है ना? तो वो वो लोग उस समय, अब देखो आज के डेट में एस्ट्रोलॉजी इतना पैसा इतना रेट बढ़ गया है, उस समय मुश्किल से ग्यारह रुपया मिल गया, इक्यावन रुपया मिल गया तो बहुत था, ठीक है?
तो ये उस समय वो लोग गलत नहीं कर सकता, उन्हें पता है कि कुछ भी करें उसमें हमें दंड मिल जाएगा। एस्ट्रोलॉजी ज़िंदगी दंडनीय ही होता है। एस्ट्रोलॉजर का ज़िंदगी अगर गलत किया तो उनको तुरंत दंड मिलता है और ग्रह बाधा उनको ज़्यादा आ जाता है, तो इसीलिए वो लोग बुरा नहीं करेंगे। आपको यहाँ पर कोई वरिड होना, टेंशन होना, चिंतित होने का कोई विषय नहीं है। और देखना टाइम आएगा तो सब अच्छा हो जाएगा। इसका कुंडली में बढ़िया प्लानिटरी पोजीशन में बैठे हुए हैं। हाँ, इस समय थोड़ा सा बुरा है, आगे ठीक ठाक हो जाएगा, चिंता का कोई बात नहीं है। अगर आपको मिल जाता है ऐसा पत्थर वगैरह तो पहना लो, कोई बात नहीं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि पत्थर का आवश्यकता है। Only mother Kali is the main treatment for you. Okay.